जयवीर जी आपसे ही करता हूं। जयवीर जी, Uttar Pradesh देश की पहली ऐसी सरकार है जिसने धार्मिक टूरिज्म को प्रमुखता से सबसे पहले उस पर काम करना शुरू किया और आज यूपी ना सिर्फ देश का बल्कि पूरी दुनिया में चर्चा का विषय बन गया है। चाहे वो राम मंदिर हो, चाहे वो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर हो, इन तमाम धार्मिक स्थलों को लेकर एक नए आयाम पे अर्थव्यवस्था के पहलुओं के भी चर्चा हो रही है। तो सरकार के तौर पे कैसे ये थॉट आया कि हम धार्मिकता को अर्थव्यवस्था से जोड़ सकते हैं, देश के मंदिरों को रोजगार से जोड़ सकते हैं? जयवीर जी।
देखिए, पहले तो नमस्कार रवि जी, और आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि इस विषय पे आप लोगों ने आज चर्चा करने का निर्णय लिया, जिससे देश और दुनिया में Uttar Pradesh के धार्मिक टूरिज्म के बारे में और भलीभांति लोग जान सकें। देखिए, आप भी इस बात से सहमत होंगे कि 2017 से पहले Uttar Pradesh के टूरिज्म की स्थिति बहुत दयनीय स्थिति में थी। हालांकि आप हम सब जानते हैं कि किसी भी टूरिज्म को बढ़ाने के लिए उस संदर्भित प्रदेश में या उस देश में लॉ एंड ऑर्डर का अच्छा विषय होना आवश्यक है। जब तक कानून व्यवस्था अच्छी नहीं होगी तब तक टूरिज्म की, चाहे किसी प्रकार का टूरिज्म हो, टूरिज्म को बढ़ाने की संभावनाएं बहुत क्षीण होती हैं। सत्रह से पहले एक बीमारू राज्य के रूप में, एक दंगाइयों के राज्य के रूप में, एक कानून व्यवस्था फेल्योर स्टेट के रूप में Uttar Pradesh की लोग परफेक्शन रखते थे, अवधारणा रखते थे, ये स्थितियां थीं। लेकिन आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में Uttar Pradesh में सत्रह में सरकार बनने के बाद जिस तरीके से कानून का राज स्थापित हुआ, प्रदेश विकास की नई नई ऊंचाइयों पर छूने के लिए दौड़ में शामिल हुआ और आज वो Uttar Pradesh जो कभी इन चीज़ों से जाना जाता था, आज कानून को राज का Uttar Pradesh, दंगा मुक्त Uttar Pradesh, बुलडोजर वाले बाबा का Uttar Pradesh, जिसका उदाहरण न सिर्फ विभिन्न प्रदेश देते हैं बल्कि अन्य देशों में भी जिसकी चर्चा होती है, ऐसा प्रदेश बना, जिसके कारण Uttar Pradesh के बारे में लोगों का परफेक्शन बदला, सोच बदली, धारणा बदली और उसी का परिणाम है कि चाहे टूरिज्म को बढ़ाने पर बढ़ावा देने की बात हो या प्रदेश में निवेश करने की बात हो, देश और विदेश के लोग आकर्षित हुए हैं। और निश्चित रूप से हम लोग सौभाग्यशाली हैं कि Uttar Pradesh वो प्रदेश है जहां मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की जन्मभूमि है, हमारे भगवान कृष्ण की भूमि है, भगवान शिव की नगरी काशी भगवान शिव के त्रिशूल पर विराजमान है, जहाँ चित्रकूट धाम है, जहाँ तमाम ऋषियों मुनियों और बड़े बड़े संत पुरुषों की तपोभूमि नैमिषारण्य है, जहाँ गोरखनाथ जी का तपोस्थली है, ऐसी भूमि जो धार्मिक रूप से बहुत ही फलीभूत भूमि है, ऐसी अनोखी भूमि Uttar Pradesh में पर्यटन की दृष्टि से, धार्मिक पर्यटन की खास रूप से दृष्टि से अपार संभावनाओं का यह प्रदेश रहा है। इसको धरातल पर उतारने की जरूरत थी, जिसके लिए प्रदेश सरकार ने तीन चीज़ें विशेष रूप से, नंबर एक, उन धार्मिक स्थलों के समुचित विकास की योजनाएं और उसके आसपास पर्यटन विकास की योजनाएं। नंबर दो, उनके कनेक्टिविटी के लिए बेहतरीन व्यवस्थाएं, रोड कनेक्टिविटी हो, रेल कनेक्टिविटी हो, एयर कनेक्टिविटी हो, वाटर कनेक्टिविटी हो, इस तरह की तमाम योजनाओं को धरातल पर उतारने का काम किया और साथ ही साथ वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करके हम लोगों ने बेहतरीन व्यवस्था देने का काम किया। आज आप देख रहे होंगे कि जहाँ एक और दो हज़ार सत्रह में लगभग जो हमारी सरकार आने से पहले पुरानी सरकार के ज़माने में मात्र 16 करोड़ पर्यटकों की आवक थी, उसी के सापेक्ष आज की तारीख में 2023 में 48 करोड़ पर्यटक Uttar Pradesh में आने में हम लोग सफल हुए हैं। इतने पर्यटकों का आना यहाँ हुआ है और जब एक पर्यटक आता है तो छह लोगों को रोजी रोटी और रोजगार के अवसर देने का काम करता है।
और, और जयवीर जी, एक और चीज जो
आप देख रहे होंगे काशी में काशी कॉरिडोर बनने के बाद जी
चीज जो है वो आ, कह सकते हैं यूपी सरकार के लिए, बीजेपी के लिए, एक तो वोट मिल रहे हैं और दूसरे नोट भी मिल रहे हैं।
जी
लोग अयोध्या आ रहे हैं, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर आ रहे हैं, तो उससे अर्थव्यवस्था का पहिया भी घूम रहा है।
जी बिल्कुल
तो ये रोजगार को कैसे जोड़ा जाए इन सब चीजों को लेकर कोई स्ट्रेटेजी है?
निश्चित रूप से
क्योंकि पहले तो हम देख रहे थे आगरा यूपी में एक बड़ा फेमस नाम था, फिर मथुरा था, लेकिन अब अयोध्या ना सिर्फ यूपी, देश बल्कि दुनिया में सबसे बड़ा धार्मिक डेस्टिनेशन बनने जा रहा है।
जी
इसको लेकर, ब्रांडिंग को लेकर क्या काम किया जा रहा है?
देखिए, निश्चित रूप से आपने ठीक चर्चा की अयोध्या की। अयोध्या में आप देख रहे होंगे कि इस बार लाखों लोग प्रतिदिन की आवक है। हम लोगों के लगभग औसतन दो लाख से ऊपर पर्यटक प्रतिदिन का औसत आ रहा है। और जब वो आप ये भी देख रहे होंगे कि सैकड़ों करोड़ रुपया का चढ़ावा विभिन्न आने वाले श्रद्धालुओं के द्वारा वहाँ चढ़ाया जा रहा है, जो निश्चित रूप से बहुत ही कीर्तिमान है। साथ ही साथ वहाँ आप देख रहे होंगे कि कायाकल्प इस तरह हो रहा है कि वहाँ का चाहे रेहड़ी वाला हो, ठेले वाला हो, फूल वाला हो, माली हो, केवट हो, छोटे छोटे दुकानदार हों, पांच पांच कमरों के अपने घरों में ही कमरे बना करके पर्यटकों को आने के लिए, ठहरने के लिए व्यवस्था करने वाले होटल से लेके फाइव स्टार होटल तक हों, इन सबका जबरदस्त तरीके से नया रेवेन्यू रिकॉर्ड बनने का काम हुआ है। राजस्व में छोटे कारोबारी से लेके छोटे छोटे ठेले वाले, खोमचे वाले से लेकर के बड़े बड़े ढाबे और रेस्टोरेंट तक करोड़ों रुपया प्रतिदिन की आय में वृद्धि अकेले अयोध्या में हुई है। इसी तरह आप देखते होंगे कि वहाँ पर जिस तरीके से आप देश और विदेश के तमाम निवेशक, चाहे विभिन्न होटल के माध्यम से अपना निवेश कर रहे हों, विभिन्न अन्य अन्य परियोजनाओं के द्वारा कर रहे हों, प्रदेश और देश के और बल्कि विभिन्न देशों के लोग वहाँ अपने स्थान बनाने के लिए, लोगों के लिए अपने होटल और ठहराव बनाने के लिए, वहाँ गेस्ट हाउस बनाने के लिए Uttar Pradesh सरकार से जमीन आरक्षित करने के लिए लाइन में लगे हुए हैं। वहाँ काशी का कायाकल्प हो, अयोध्या का कायाकल्प हो, काशी
जी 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 जयवीर जी,
वहाँ जिस तरीके से आप देख रहे होंगे कि लोगों की।
ठीक है, शुक्रिया जयवीर जी।